आज हम BlueJ के इस्तेमाल से जावा सीखेंगे। BlueJ यह जावा की एक आईडी है, यानी इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। इस सॉफ्टवेयर का समावेश ICSE के कंप्यूटर साइंस के सिलेबस में नाइन्थ क्लास से लेकर बारहवीं तक किया गया है। इसका प्रयोग करने के लिए आपके कंप्यूटर पर जेडीके का इंस्टॉल किया होना आवश्यक है। आप ओरेकल की वेबसाइट से नवीनतम जेडीके डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। इसके बाद BlueJ dot org इस वेबसाइट से BlueJ का इंस्टॉलर डाउनलोड करके उसे इंस्टॉल कर लीजिए। जावा की दूसरी आईडी और BlueJ में यह अंतर है कि जैसे आप तैरने के लिए स्विमिंग पूल में जाते हैं, नदी या तालाब में तैरना सीखने के बजाय स्विमिंग पूल में सीखना आसान और सुरक्षित होता है। BlueJ यह जावा की प्रोग्रामिंग सीखने के लिए बनाया गया सॉफ्टवेयर है। BlueJ का प्रोग्राम ओपन करने पर आपको पहले यह स्क्रीन दिखाई देगा। इसमें प्रोजेक्ट पर क्लिक करने पर न्यू प्रोजेक्ट यह ऑप्शन चुन लें। इस प्रोजेक्ट को कोई नाम दें और ओके पर क्लिक करें। अब आपके नए प्रोजेक्ट की विंडो खुल जाएगी। अब न्यू क्लास पर क्लिक करें। अब इस क्लास का कोई नाम टाइप करें और ओके पर क्लिक करें। आपने बनाए हुए क्लास की फ़ाइल का आइकॉन आपको प्रोजेक्ट के विंडो में दिखाई देगा। इस आइकॉन पर डबल क्लिक करें। इसके खुल जाने पर आपको इसमें पहले से मौजूद कोड दिखाई देगा। इसे हम डिलीट कर देंगे। इसके लिए कंट्रोल और ए दबाकर पूरे कोड को सेलेक्ट कर लें और फिर डिलीट बटन दबा दें। अब क्लास की फ़ाइल एम्प्टी दिखाई देगी। आप अपने जावा प्रोग्राम का कोड इस जगह पर लिखना शुरू कर सकते हैं। अब इसमें हम एक आसान सा जावा प्रोग्राम लिखेंगे।
प्रोग्राम पूरा लिखने के बाद क्लास पर क्लिक करके सेव पर क्लिक करें। इसके बाद कंपाइल बटन पर क्लिक करें। यह जावा प्रोग्राम आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिखाई देगा। आप चाहो तो उसे वहाँ से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो। कंपाइल बटन पर क्लिक करने पर अगर प्रोग्राम के भीतर कोई गलतियाँ होगी तो आपके स्क्रीन के निचले हिस्से में एरर मैसेज दिखाई देगा, नहीं तो class compiled no syntax error यह मैसेज आपको दिखाई देगा। अब एडिटर का विंडो बंद कर दें। अब क्लास के आइकॉन पर राइट क्लिक करें। अब एक मेनू दिखाई देगा। इसमें आप void main string args इस ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए। अब इसके बाद एक और डायलॉग बॉक्स खुलेगा। इसमें ओके पर क्लिक कीजिए। अब स्क्रीन के टॉप लेफ्ट कॉर्नर में एक विंडो दिखाई देगा। यह BlueJ का आउटपुट विंडो यानी टर्मिनल विंडो है। अगर यह मिनिमाइज्ड है तो उसे ड्रैग करके बड़ा कर लें और उसे खींचकर स्क्रीन के बीचों बीच ला कर रखते हैं ताकि आप उसमें लिखे हुए आउटपुट को ठीक से देख सकें। इस तरह से हमने BlueJ की आईडीई का इस्तेमाल करके इसमें हमारा जावा का हेलो वर्ल्ड का पहला प्रोग्राम लिखा। अगले वीडियो में हम जावा का एक और सैम्पल प्रोग्राम रन करके देखेंगे।